जब बात शरीर को हेल्दी रखने की आती है तो उसमें हमारी डाइटिंग हैबिक्स का बहुत ही बड़ा हाथ होता है तो ऐसे में अगर आप फिट और हेल्दी रहना चाहते हैं तो इस बात का जानना आपके लिए बहुत ज़ादा जरूरी है क्या खाना चाहिएं कब खाना चाहिएं और कैसे खाना चाहिएं असल में हम दिन बैर में जो भी खाते पीते यौह जरूरी नहीं है कि वा शरीर के लिए फाइत्य pasado ही है इंसानी शरीर में तीन मुख्य अतत्प होते हैं आपके वाथ, पित और Marius जब भी इन तीनों में संतुलन भी करता है तभी मनुष्य बीमार पड़ता है। इसलिए खाने से जोड़े कुछ चीजों का आप खास ध्यान रखें। स्पेशली जब भी आप सब्जीयां पका रहे हों तो उसे ओवर कुछ ना करें। मतलब कि उसे जादा लंबे समय तक ना पकाएं। इसके साथ ही आपकी सब्सीजों है वह बहुत जादा कची नहीं रहने चाहिए। इसले कि जब अगर सब्सी आपकी कची रह जाएगी तो उसे आपका एपडोमेन आपका पेग डाइजेस्ट नहीं कर सकता है क्योंकि हुआज करते हैं। इसके साथ ही अगर आप सबजियों को over cooked करते हैं तो उसमें present उसमें मौजूद आप अपनी vitamins and minerals को खतम कर देते हैं चीनी की जगह पर आप शहद या गुड़ का सेवन करना शुरू कर दें इसके साथ ही आप मैदर खाने की जगह पर आप चोकर यूप आटा या दलिया का सेवन ही करें अगर आपको भूख ना लगने की कोई समस्या है या ऐसी कोई शिकायत है आपके घर में किसी बच्चे को तो अद्रक का एक छोटा सा टुकड़ा ले उसे तवी पर आप भून ले आप इस टुकड़े को थोड़ा सा ठंड़ा होने के लिए रख दे हो और इस पर से अंदर नमक लगा कर खाना खाने से 10 मिनट पहले आप इसे खाए इससे आपकी भूख बढ़ती है और इसके साथ ह कि आपका पाचन बेहतर होता है खाना हमेशा ताजा और गर्म ही खाए ऐसा कंड़े से आपकी पाचन क्या स्वस्त रहती है इसके ऐसे फूद आपको रात में खाने से बचना चाहिए जिसमें से सबसे पहला आता है आपका 9 जैसे के चिकन इसमें प्रोटीन की मात्रा बहु करते हैं तो पहली चीज तो यह है कि आप में एसेडिटी ब्लोटिंग इस्ट्राइटेस इस तरह की समस्याओं का कारण भी बन सकता है इसके साथ ही आपकी बॉडी में ट्यूरिंग डाइजेशन मतलब पाचन की दोरान यह आपकी इंटरनल हीट प्रोडियूस करता है जिस कि आपके ब्रीन की एक्टिविटीज को स्टिमलेट करता है मतलग कि आपके मस्तिश के किकतिविदियों को बढ़ा देता है जिसकी वजह से आपकी जो स्लीप साइकल है वो पहुत ही ज्यादा डिस्टर्ब होती है तो यह कुछ फूड आटेम से जो आपको रात के समय में न प्रीन के समय में लाई कि प्राइब घर आपके एंपके बढ़ा है जो यह खूड़ा और दो